प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
उत्तर भारत और दक्षिण भारत के कई घरों में और कई ऐसी जगह जहां पर लोग एकत्रित होते हैं, वहां एक स्टेटमेंट लिखा हुआ मैंने देखा है और वो स्टेटमेंट यह है कि यहाँ पर अनुपस्थित किसी भी व्यक्ति के बारे में यहाँ चर्चा ना करें। इवन दुनिया इस बात को समझती है कि किसी व्यक्ति की अनुपस्थिति में उस व्यक्ति की बुराई करने की टेंडेंसी लोगों में है, लेकिन वो व्यक्ति वहां मौजूद हो तो लोग चुप रहेंगे। ये एक ऐसी प्रस्तावना है जो हम में से हर व्यक्ति के मन में होनी चाहिए। जो व्यक्ति अनुपस्थित है उसके बारे में ना बोलें, क्योंकि सामान्यतया दूसरे व्यक्ति के अनुपस्थिति में जब उसके बारे में बोला जाता है तो वो बेसिकली चुगली या परनिंदा होती है। इसके एक या दो अपवाद हैं जो आपको समझ लेना चाहिए, क्योंकि मुझे कई बार लोगों ने टोका है कि आप उस व्यक्ति के पीठ पीछे बात कर रहे हैं, लेकिन इस अपवाद को ना समझ के समझने के कारण है। यहाँ सभी लोग जानते हैं कि मैं एक से अधिक बाइबल स्कूल्स में पढ़ा चुका हूँ और आज चंबल एरिया में जो प्रचारक लोग हैं लगभग सभी लोग मेरे अंडर पढ़ चुके हैं दो बाइबल स्कूल्स में। बाइबल स्कूल में जब एडमिशन की बात आती है तो विद्यार्थी के बारे में पीठ पीछे बात करना जरूरी हो जाता है। ये पर निंदा नहीं है, वो विद्यार्थी एडमिशन के लिए उपयुक्त व्यक्ति है या नहीं इसका मूल्यांकन है। तो मूल्यांकन और पर निंदा में जो अंतर है उसको अच्छी तरह से समझ लें। इसी तरह से ये भाई लोग जिस बाइबल स्कूल में पढ़े हैं उसमें एक बार जब हम सारे ट्रस्टीज बैठे हुए थे तो किसी ने एक व्यक्ति का नाम सुझाया कि उस व्यक्ति को अध्यापक के रूप में लिया जाए। चूँकि मैं प्रिंसिपल हूँ इसलिए किसी व्यक्ति को लेना है या नहीं लेना है इसके बारे में अंतिम निर्णय मेरा है। मैंने साफ-साफ कह दिया कि उस व्यक्ति को नहीं लिया जा सकता क्योंकि उसमें फलानी फलानी खामी है। तुरंत एक ट्रस्टी बोला कि तुम पर निंदा कर रहे हो। मुझे बोलना पड़ा, मैंने पहले तो कहा पर निंदा नहीं है, मूल्यांकन है, लेकिन वो आदमी अड़ा रहा। तो मैंने कहा कि जो व्यक्ति एक बाइबल स्कूल का ट्रस्टी है उसको इतनी समझ होनी चाहिए कि पर निंदा क्या है और ऑफिशियल मूल्यांकन क्या है। बाकी ट्रस्टियों ने उसको बताया कि देखो अनावश्यक पंगा मत लो, यहाँ पर हम ऑफिशियल मूल्यांकन कर रहे हैं और यहाँ कोई भी चीज कही जा सकती है क्योंकि मूल्यांकन हो रहा है जहाँ सब कुछ बताना जरूरी है। तो वो एक अपवाद है एक व्यक्ति की ना केवल अच्छाई बल्कि उसको अध्यापक के रूप में या किसी दफ्तर में काम के लिए या किसी प्रोजेक्ट में इंचार्ज बनाना हो तो उस व्यक्ति की जो अच्छाई है और उस, उस व्यक्ति की कमियाँ हैं उसका ऑफिशियल मूल्यांकन जरूरी है। ऑफिशियल मूल्यांकन अलग बात है, पर निंदा अलग बात है। यदि हम मंडली में जो प्रचारक आया और जिसने संदेश दिया, संदेश देने के बाद उसकी बुराई कर रहे हैं तो वो ऑफिशियल मूल्यांकन नहीं है। इस बात को हम याद रखें, वो पर निंदा है। तो जब प्रभु का वचन कहता है कि तू झूठी साक्षी ना देना, तो उसके कहने का मतलब यह है कि किसी व्यक्ति को जब ऑफिशियल जाँच हो रही है वो बात अलग है, तब भी झूठी बात नहीं बोलना है, ये जो सच है वो बोलना है। लेकिन जनरली लोगों के पीठ के पीछे जो बोला जाता है वो झूठी बात होती है, ये नहीं करना है। आजकल इलेक्ट्रॉनिक माध्यम इतने हो गए हैं कि कोई व्यक्ति छींक भी दे तो तुरंत अमेरिका में पहुँच जाता है, खबर पहुँच जाती है कि आज ऐसा हो गया, और फिर अमेरिका से कॉल आता है कि आज वाकई में ऐसा हुआ था क्या। मेरे साथ एक बहुत बड़ी दुर्घटना हुई थी। बेसिकली ये परनिंदा का एक और फॉर्म है, एक और रूप है।
ये आज से लगभग छह साल की बात है कि फोन पे फोन, फोन पे फोन, फोन पे फोन, मोबाइल भी चल रहा है, लैंडलाइन भी आ रहा है, और उठाता हूं तो चार चार पांच पांच लोग एक साथ बुला रहे हैं, इसलिए फोन जैम हो रहा है। फाइनली मेरे कजिन ने बुला के पूछा कि बड़े भैया आप जिंदा हैं क्या? तो मैंने कहा मैं बिल्कुल पूरी तरह से जिंदा हूं, ये मेरा प्रेत नहीं बोल रहा है। तो उसने कहा कि अमेरिका से कॉल आया है कि आप गुजर गए और वहां से कई लोग आपके फ्यूनरल में आना चाहते हैं, तो वो जानना चाहते हैं कि डेट क्या है और क्या-क्या है। आ, ये परनिंदा का एक और फॉर्म है। मैं तो सुन के डर गया क्योंकि आ, मेरी वाइफ जो अभी यहाँ मौजूद हैं वो और मेरे परिवार की कई स्त्रियां यहाँ से 20-22 किलोमीटर दूर एक कैंप अटेंड कर रहे थे और शायद इनमें से किसी के पास उस दिन मोबाइल नहीं था। मुझे लगा कि कहीं कैंप में यदि अनाउंस कर दिया जाए कि भाई जॉनसन फिलिप गुजर गए हैं, खेत के साथ सूचित कर रहे हैं कि भाई जॉनसन फिलिप गुजर गए हैं और दफनाने की तारीख वगैरह बाद में अनाउंस करेंगे, तो इन स्त्रियों की तो बड़ी हालत खराब हो जाती। इसलिए तुरंत यहाँ से फोन भी लगाया गया और लोग वहां पहुंचे ये बताने के लिए कि जॉनसन फिलिप पूरी तरह से नहीं मरे हैं। खबर सुन के आधे जरूर मर गए हैं कि <laughs> मेरे रिलेटिव्स का क्या होगा। उधर ग्वालियर से भाई रंजीत ने बुलाया, जब मैंने हेलो किया तो उन्होंने पूछा कि सर आप जिंदा हैं क्या? <laughs> तो मैंने कहा कि भैया कल जितना जिंदा था आज उतना ही जिंदा हूं। तो रंजीत ने कहा कि फोन के मारे नाक में दम हो गया है, अमेरिका से आ रहा है, भोपाल से आ रहा है, इधर से आ रहा है, उधर से आ रहा है। और आ, मैंने जब उनको बताया तब भाई रंजीत ने मुझे लगता है कम से कम 20-25 लोगों को फोन करके बताया कि खुशी मनाने की जरूरत नहीं है, सर अभी गुजरे नहीं है। ये भी झूठी गवाही का एक आधुनिक रूप है। उस दिन तो बहुत हालत खराब हो गई थी क्योंकि मेरे परिचित लोग जो मतलब जो मुझसे घनिष्ठ माने जाते हैं, जैसे भाई रंजीत, मेरे कजिन जो यहाँ से 5 किलोमीटर दूर रहते हैं, मेरे एक विद्यार्थी जो यहाँ से 25 किलोमीटर दूर रहते हैं, इनको रात को 2-2 3-3 बजे तक फोन आता रहा कि जॉनसन सर को कब दफनाया जाएगा। तो बार-बार इन लोगों को कहना पड़ा कि फिलहाल जिंदा दफनाने का कोई इरादा नहीं है, पहले मर जाने दो फिर दफनाएंगे।
झूठी गवाही का एक अच्छा उदाहरण है ये। परमेश्वर के वचन में जो आज्ञाएँ दी गई हैं, उन आज्ञाओं का विस्तार बहुत अधिक है। इतना ही नहीं, मनुष्य जैसे जैसे प्रगति करता जा रहा है, झूठी गवाही देने के बहुत सारे तरीके निकल आए हैं, जिनमें से जो लेटेस्ट तरीका, जो कि इतना खतरनाक है, इतना खतरनाक है कि आज जो लोग सुन रहे हैं उनको ये बात सुन लेनी चाहिए।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।